हिंदू रास्ट के नाम पर हम लोग बहुत नीचे जा रहे हैं अगट बंदन देखके बहुत खुशी की लहर आईए मुरादाबाद में सब लोग खुशे हैं और प्रेंगा गांधी और प्रियंका गांधी मुरादाबाद में नजर आ रहे हैं पहली बार प्रियंका गांधी यहां पर आई तो उनको देखने के लिए प्रियंका गांधी यहां लोगों से भी मुखातिब हो रही हैं लोगों से भी बातचीत कर रही हैं प्रियंका गांधी ने कहा कि ये मेरा ससुराल है और मैं यहां पर आई हूं। उन्होंने कहा कि दो साल पहले भी वो यहाँ पर आये थी और दो साल में क्या कुछ बदला है तो उन्होंने बोला कि कुछ नहीं बदला है तो उन्होंने बोला कि पीतल का कार खाने हैं उसमें कुछ नहीं हुआ यहां के कार खानों को लेकर के पीतल के काम को लेकर के कोई प्रोथसाहन नहीं मिला रोजगार को लेकर के कोई नहीं बतला कुछ नहीं बतला है और किसान अंदोलन को लेकर के भी उनोंने बोला कि दो साल पहले भी किसान परिशान थे और अब भी किसान परिशाण है राहुल गांधी पकल में बैठे हैं उनके और नयाय यात्रा जो है वो शुरू हुई थी जनवरी में मनीपुर से और मनीपुर से आसाम, नागालेंड, अरुनाचल प्रदेश, बंगाल, उडिसा, जारखन, बिहार इन तमाम जगहों को होते हुए ये उत्तर प्रदेश पहु वो महिला सुरक्षा को लेकर के आरोब लगा रही हैं, बुल्डोजर के आक्शन को लेकर के अवाद उठा रही हैं, उन्होंने का बनारस में बीजेपी के कार्यकरताओं ने रेप को अंजाम दिया, उनके घर पे बुल्डोजर नहीं चला, बुल्डोजर की कारवाई को ले इतिनाद पर निशाना कस्ते हुए नजर आ रही हैं और राहूल गांदी उनके बगल में हैं और जो उनकी यात्रा है वो शुरू हुई पुराने मुरादाबाद की पुरानी जामा मस्जिद से यहां समालाती पर्टी भी उनके कार्यकरता नजर आएग कोशश रही है कि अईलाइंस को पुखता किया जाए सडक पर भी ये ऑलाइंस नजर आए और आलाइंस के साथ-साथ जो एकता है वो नजर आए सडकों पर भी जो एकता हुई है गड़ बंदन के तौर पर कि राहूल गांदी और प्रिंकर गांदी को देख करके कुछ उत्सा आएगा कुछ फाइदा होगा हाँ लोगों में बहुत उत्सा आएगा बहुत फाइदा होगा फाइदा होगा जी एलाइंस हो गया है समालोटी पार्टी और कॉंग्रेस का सरकार है हम सोचते हैं राहूल गांदी सरकार है और मोहल पेले जैसा हो जाए जैदे पहले चल रहा था वेसी हो जाए आपका नाम क्या जाए नीरा जग्रवाल जी आप यहां पर है मुरादाबाद में कुछ महौल बनेगा समालोटी पार्टी और कॉंग्रेस का मिल गावर् बहुत ज्यादा श्ट्रॉंग होना चाहिए बस मेरा जी ना मैं कांग्रेस का हूं मैं कांग्रेस का सपोर्ट बिचार दारा था बहुत बड़ा सपोर्ट वह से नीजिए जीते जो पबलिक चाहिए वह जीते हैं यहां रहे गी लेकिन मैं हंडेट पर सेंट को हिंदु कामेशा लोगतवा में एंपी रहा है मुझूदा एंपी है और कांग्रेस के आने से पाड़ी को बल मिला का मजबूती मिलेजी और आज जो है बेरोज गाली जित तरीके ते ताना शाही चल लाई ये चंता मूर्ड में सरकार उखाने लेके भार जियनता पाड़ी को और आन अखिए चुक अना मैं मेरा नाम सुवास मैं जिला रामपूर लखनों से पैसे पैसे ला कौन करहने वाला लग्धनों भारत जोड़न या पसंद और कुछ पसंद नहीं है हमें राहुल भहिया पसंद और कुछ नहीं पसंद लोग तो कहते हैं कॉंग्रेस मुसलमानों की पार्टी हो गई नहीं ऐसे ऐसे कुछ नहीं है हम भी दलित हैं अच्छा हम दलित हैं विजनोर्स आए धामपूर से और पाया हुद्धी के सब्सक्राइब करना चाहिए है क्या करते हो आप मैं फनिचर काम करता हुद्धा है कुल में चलिबिः पर मैं लखनों सब्सक्राइब अपनी तन मन और धन जानवी दिनों तयार हूं राउल भहिया के लिए और जो मोदी ने डेली देखता हूं अच्छा चलिए यह बात है यह बात नहीं बोलनी चाहिए क्या बोल रहा है आप खेर बैराल आप से जो सवाल पोचा जाए वो बात करिये तो बहुत लंबा बोल दिया राहूल पापा जिन्दावा राहूल गांधी को देखने आये हैं अब राहूल गांधी रेड माइक तो प्रियंका गांधी खुद राहूल गांधी जिन्दावात के नहीं लगा रही है अब राहूल गांधी के हाथ में माइक आया है प्रियंका गांधी ने कसके जो है निशाना साथी प्रियंका गांधी ने काफी किसान आंदोलन से लेकर के बेरोजगारी बुल्डोजर की कारवाही और मुरादाबाद को अपना ससुराल बताया और पहले भी बोला है तो राहूल गांधी भी जो है यहां पर अपनी बात रखते हुए नजर आ रहे हैं यहां सुबह लगभग ग्यारा बजे मुरादाबाद में ये इनकी यात्रा शुरू हुई जीप पर और जीप के बाद में वो यहां पर आपका आयूश कोशे की हैं नवस्कार करो जाना अब पताव करें एक बाद में अब मान लो अगर हमें आयूश जी की जेव काटनी हो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा हां इसका घ्यान बठकाना पड़ेगा सही करना है। यह काम आपके लेट फिर पोढ़ेट में देखे हैं। भाई और भाई और भैनो ऊपको उतर देखो भाई और भैनो इदर देखो बाई और भैनो उपदेखो अब उसके हां कहिए हैं को उसके कोशिक को घूमिये जरा, उसके बाद गब उसका ध्यान चला जाएगा पीछे से को याएगा, है ना, किसी बहाना पड़ेगा, वो कौन है भहिया, वो अधानी है, वो अधानी है, ठीक है, अब मान लो, ध्यान बाता दिया, और पीछे से घ्यर कार्टी, को कि इसी किर्चीज क सद्रोट है, हां, भेहां पड़ेगा, ये फिचे से का धानी है, ये पड़ाती है, ये और ये, तुम पहला जो ध्यान बदकाता है मेरे अकर्म ओधीजी, दूसरा जो ज्यान प्रका ये घ्यर कातना है अधानी जी, और तीसरा जो तंदान निया गुंता है अमीच्छा यही हम तुम लोग में कुछ किया, जब लिगे आए, CDI आए, इंकम टैक्स आए, पुलीस आए, तो कुछ किया तो अपर देखो कैसा करना लगता है, अई उची दन्यवाद आपका, तरे कटे बोटो ले राया, यह बहिया सेल्बी का तो में आजा, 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 आज तो यह हुआ, बीजेपी का सिस्टम, एक वियात्ती ध्यान बढ़काता है, कभी आपको बॉलियमुन की बाद कताएगा, कभी आपको उधर देखने हो कहँएगा, कभी सर्चिकल स्ट्राइक की बाद करेगा, अबर ध्यान बढ़काएगा आपका, उसके बाद पीचे से मिच्यान की चुपे से बैठे रहेंगे, देख करेंगे, कि अबर किसी ने कुछ किया तो मैं दिखाता हूँ, यह इनका सिस्टम है, अब मैं आपसे सवार पूछना चाहता हूँ, इस देश में पिछलों की कितनी अवादी है, पचास परसेंट पिछले है, इस देश में ही आट परसेंट नहीं 15 परसेंट, और अनिवासी कितने 8 परसेंट, जोड़ के बताव मुझे, पचास और 15 इतना हुआ, पहसत, पहसत और 15, 80, 80, 80, 80, 81, बाई और मैं आपसे पूछ के चाहता हूँ, यह जो 90 परसेंट जबता है इस देश में, दर ये तानिवासी पिछले म इनको इस देश में कितनी भागीदारी मिल रही है, यह सबसे बड़ा सवाब, आप सबसे बड़ी कंपनियों के लिस्त दिखा दो, दोस्तों कंपनियों सबसे बड़ी वाली, उसमें 90% का एक मालिक तुझे दिखा दो, आपको एक मालिक 90% का नहीं मिलेगा, उसके बाद उसमें आपको 90% ना एक नहीं मिलेगा। फिर आपको ठीक है। 90% हिंदुस्तान की कंपणी के मालक नहीं बने लाते। मैंनी कहता हुआ वह आपके माल लियों कह लिया। तो फिर नहीं आपके पूछो भाईया ठीक है 90% के मीडिया में इतने। मीडिया में कितने? एक नहीं है। आप मीडिया के मालेखों की लिस्स निकालों आपको एक OBC निहीं पिलेगा। एक अगलिभ निहीं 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 जाय हो जी तो राहूल गांदी अपने चिर परिचित अंदाज में नजर आए उन्होंने कहा कि प्रधान मंतरी मोदे ध्यान भटकाते हैं और फिर जब ध्यान भटका देते हैं लोगों का तो अडानी जेब काट लेता है और फिर डंडा लेकर के अमिशा चलते हैं जो EDCBI प्रधाई इंकम टैक्स का डर दिखाते हैं तो राहूल गांदी यहां पर फिर से जाती का जंगरना की बात कर रहे हैं और कोशिश रही है कि उत्तर प्रदेश में खासकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस और सपा के गड़मंदन को मश्बूत आए जाए अब द ट्यत्तर पींदन कि इंक में सम्ट के גपी। आप